Hello everyone, Madhya Pradesh jail prahari 2018 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में मैथ्स का ये है पार्ट 14 और इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं 3 अक्टूबर शिफ्ट 2 के क्वेश्चंस। 1 से लेकर 10 तक क्वेश्चंस इसके पहले वाले वीडियो में सॉल्व कर लिए थे और उसके आगे के इस वाले पार्ट में सॉल्व कर रहे हैं। 11 क्वेश्चन है, which of the following does not have a square that ends in 4। निम्नलिखित में से किस किसके वर्ग के अंत में 4 नहीं आता है? तो 4 नहीं आता है वो वाला बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है 1832, तो पूरे नंबर का स्क्वायर करने से अच्छा है जो यूनिट डिजिट पे इकाई अंक लिखा हुआ है उसको उसका केवल स्क्वायर कर लें। तो यहाँ पर यूनिट डिजिट पर क्या लिखा हुआ है 2, तो 2 का स्क्वायर करेंगे हम, 2 का स्क्वायर आता है 4, इसके लास्ट में 4 आएगा तो ये आंसर नहीं होगा। 718, 8 का स्क्वायर करें तो आता है 64, तो इसके लास्ट में भी 4 आ रहा है तो ये भी आंसर नहीं होगा, जबकि बताना है 4 आता नहीं है किसके अंत में। 872 इसकी यूनिट डिजिट है 2, तो 2 का स्क्वायर होता है 4, तो इसके लास्ट में भी 4 आ रहा है तो ये भी आंसर नहीं होगा। 1236, 6 का स्क्वायर होता है 36, तो ये आंसर हो जाएगा क्योंकि लास्ट में यहाँ पे 6 आ रहा है, इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, which one of the following lines passes through the origin. Origin से पास होने वाली लाइन बताना है, निम्नलिखित में से कौन सी रेखा मूल बिंदु से होकर गुजरती है। ओरिजिन या मूल बिंदु, मूल बिंदु के पॉइंट क्या होते हैं ओरिजिन के? 0 0, मतलब इसमें x भी 0 होता है और y भी 0 होता है। तो हमें x इक्वल टू 0 और y इक्वल टू 0 इन ऑप्शंस में रख के देखना है, जिसमें L H S equal to R H S मिलेगा, दोनों साइड एक बराबर मिलेंगी, वो आंसर होगा। फर्स्ट ऑप्शन में रखते हैं 2x है तो 2 इंटू एक्स, एक्स की जगह पर क्या 0 माइनस थ्री, थ्री वाई है, y की जगह पर 0 लिखेंगे into 0 equal to 0, 2 into 0 0 minus 3 into 0 0 equal to 0। यहाँ पर 0 इक्वल टू 0 मिला, एल एच एस और आर एच एस दोनों साइड बराबर हैं, तो ये लाइन ओरिजिन से पास हो रही होगी, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। और दूसरे ऑप्शन में भी चेक करते हैं, सेकंड में देखेंगे 5 इंटू 0 है तो 5 इंटू एक्स की जगह पर 0 रखेंगे प्लस 6 इंटू वाई मतलब 0, 6 into 0 equal to 4, 5 into 0 क्या मिलेगा 0 और प्लस 6 इंटू 0 0 और ये 4, तो यहाँ से क्या मिल रहा है 0 इक्वल टू 4। यहाँ पर दोनों साइड बराबर नहीं आ रही है, ये आंसर नहीं होगा। थर्ड में देखते हैं 2x है तो 2 इंटू एक्स की जगह पर 0 प्लस 2y मतलब 2 into 0 equal to 3, यहाँ से भी 0 प्लस 0 इक्वल टू 3 और 0 इक्वल टू 3 मिलेगा, तो यहाँ से भी दोनों साइड बराबर नहीं आ रही, ये वाला आंसर भी सही नहीं होगा। फोर्थ में देखें तो x की जगह पर 0 y की जगह पर 0 इक्वल टू 1, तो यहाँ से भी 0 इक्वल टू 1 मिल रहा है, बराबर नहीं मिल रहा है, तो ये ऑप्शन भी सही नहीं होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा first option.
थर्टीन क्वेश्चन है, if one angle of a parallelogram is twenty one degree less than the twice of the smallest angle then the measure of the largest angle of the parallelogram is. यदि किसी समानांतर चतुर्भुज का एक कोण, एक कोण सबसे छोटे वाले कोण से के दुगने से 21 डिग्री कम है तो स-, तब समानांतर चतुर्भुज का सबसे बड़ा कोण, सबसे बड़ा एंगल बताना है। तो पैरेललोग्राम बना लेते हैं। ये एक पैरेललोग्राम हो गया, ए बी सी और डी। अब पैरेललोग्राम या समानांतर चतुर्भुज की प्रॉपर्टी होती है कि इसमें जो अपोजिट एंगल होते हैं, आमने सामने वाले एंगल, वो दोनों बराबर होते हैं। तो यहाँ पर बोला है कि वन एंगल मतलब एक एंगल जो है वो सबसे छोटे वाले एंगल के दुगने से 21 कम है। तो सबसे छोटा वाला स्मॉलेस्ट एंगल हम मान लेते हैं, स्मॉलेस्ट एंगल मान लिया कि y है और स्मॉलेस्ट एंगल y मान लिया, और जो दूसरा एंगल है वन एंगल मतलब स्मॉलेस्ट को छोड़कर दूसरा वाला, वो क्या है, स्मॉलेस्ट एंगल के दुगने से 21 कम है। तो दूसरा वाला एंगल जो है वो मान लेते हैं x है, और x सबसे छोटे वाले से कितना है, दुगने से 21 कम है। तो ये हो जाएगा दूसरा वाला। इसमें अगर हम बनाएं तो मान लेते हैं कि ये x है, और अगर ये x है तो सामने वाला भी x होगा, क्योंकि आमने सामने वाले अपोजिट एंगल सेम होते हैं। और बाकी बचा हुआ क्या हुआ, ये y, और ये भी y होगा क्योंकि सेम होते हैं। अब स्मॉलेस्ट एंगल हो गया y और ये दूसरा वाला हो गया टू वाई माइनस ट्वेंटी वन। अब ये, ये लाइन अगर इसमें यहाँ देखें कि C और D या फिर A या B, इन दोनों में किसी में भी मान लें तो इन दोनों का सम 180 डिग्री होता है। A plus B equal to 180 degree और C plus D equal to 180 degree. तो हम किसी में भी ले लेते हैं, angle A plus angle B equal to 180 degree. जो एडजेसेंट एंगल होते हैं उनका सम 180 डिग्री होता है। तो A कितना है Y और B कितना है X equal to 180 degree. Y की जगह पर हम Y ही लिख देंगे, प्लस X की जगह पर क्या लिखेंगे, यहाँ से X की वैल्यू लिख देंगे टू वाई माइनस ट्वेंटी वन, क्योंकि हमें एक एंगल फाइंड करना है। Two y minus twenty one equal to one eighty degree. अब y plus y equal to three y हो जाएगा, minus twenty one equal to one eighty degree. तो अब ये माइनस का है ट्वेंटी वन, उस साइड जाएगा इक्वल टू के तो प्लस का हो जाएगा। यहाँ से मिलेगा three y equal to one eighty plus twenty one, one eighty plus twenty one, one और ये दो सौ एक।
थ्री वाई इक्वल टू दो सौ एक मिल गया। अब y इक्वल टू निकालेंगे, थ्री मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में चला जाएगा ये टू ज़ीरो वन के नीचे। टू ज़ीरो वन को डिवाइड करेंगे तो थ्री से कैंसिल होगा सिक्स बार और सेवन बार ट्वेंटी वन, तो y की वैल्यू कितनी आ गई, y equal to sixty seven. अब क्वेश्चन में पूछा है the measure of the largest angle, बड़ा वाला एंगल बताना है इसका। तो y तो छोटा वाला एंगल था, स्मॉलेस्ट एंगल, तो यहाँ पर हम y की वैल्यू इस वाली इक्वेशन में y की वैल्यू रख देंगे। x equal to two into y की जगह लिखेंगे sixty seven minus twenty one, two into sixty seven four और ये three, one three four minus twenty one, one three four में से ट्वेंटी वन माइनस करेंगे तो थ्री और वन वन, वन वन थ्री आएगा। तो सबसे छोटा वाला एंगल x की वैल्यू कितनी आ गई, वन वन थ्री डिग्री। तो इसका आंसर हो जाएगा ये फर्स्ट ऑप्शन। फोर्टीन क्वेश्चन है, in triangle A B C angle B is 25 degree more than angle A and C is 5 degree more than the four times of angle A, the biggest angle is. Triangle है, उसमें ट्राइंगल बना लेते हैं ए बी और सी। अब यहाँ पर एंगल की बात की जा रही है और हम जानते हैं कि किसी भी ट्राइंगल में सारे एंगल्स का सम, ऑल एंगल का सम 180 डिग्री होता है एक ट्राइंगल में। तो सारे एंगल हम जोड़ के 180 के बराबर रख देंगे, वहाँ से बिगेस्ट एंगल निकालेंगे। यहाँ पर दिया है angle B is 25 more than of angle A, तो एंगल ए हम मान लेते हैं कि एक्स है, तो एंगल बी कितना हो जाएगा, एंगल बी हो जाएगा 25 ज़्यादा है तो 25 प्लस एक्स। अब एंगल सी के बारे में क्या दिया है, angle C is 5 degree more than four times of angle A, मतलब ए के चार गुने से पाँच ज़्यादा है, ए का चार गुना फोर एक्स प्लस पाँच ज़्यादा है तो फाइव को इसमें जोड़ देंगे, तो एंगल सी इतना हो गया। अब तीनों का सम होता है angle A plus angle B plus angle C equal to one eighty degree होता है किसी भी ट्राइंगल में सबका सम। ए की जगह पर रखेंगे एक्स, बी की जगह पर यहाँ से वैल्यू रखेंगे इसकी twenty five plus x plus C की जगह पर four x plus five equal to one eighty degree. अब यहाँ से हम एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं, एक एक्स, एक एक्स और ये चार एक्स, चार और दो छः, सिक्स एक्स हो जाएंगे प्लस ट्वेंटी फाइव और ये plus five equal to thirty equal to one eighty degree. अब ये थर्टी प्लस का है, उधर जाएगा तो निगेटिव का हो जाएगा, six x equal to one eighty, thirty minus का हो जाएगा, six x equal to one eighty minus thirty, one fifty आएगा।
अब ये सिक्स एक्स है, सिक्स मल्टीप्लाई में है तो वन फिफ्टी के डिवाइड में चला जाएगा, डिवाइड बाय सिक्स, सिक्स से इसे कैंसिल करेंगे तो ये जाएगा दो बार और फिर फाइव बार थर्टी, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई ट्वेंटी फाइव। अब क्वेश्चन में पूछा है बिगेस्ट एंगल, तो बिगेस्ट एंगल हम निकालेंगे। ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स जो थी, एक्स कितना आया ट्वेंटी फाइव, बी एंगल बी कितना आया ट्वेंटी फाइव प्लस एक्स, तो ट्वेंटी फाइव में ट्वेंटी फाइव फिर से जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा फिफ्टी। और थर्ड में क्या है four x plus five, four x, x मतलब ट्वेंटी फाइव, एक्स की वैल्यू ट्वेंटी फाइव निकाली और प्लस फाइव, तो four into twenty five hundred और hundred plus five equal to one zero five. तो इनमें सबसे बिगेस्ट एंगल हो गया ये वन जीरो फाइव एंगल सी, तो इसका आंसर हो जाएगा वन जीरो फाइव डिग्री सबसे बड़ा एंगल है। फिफ्टींथ है, if the difference of the two supplementary angles is forty eight degree then the larger angle is. दो संपूरक कोणों का अंतर दिया गया है फोर्टी एट डिग्री, तो सबसे बड़ा कोण सबसे बड़ा एंगल निकालना है। तो हम दो एंगल मान लेते हैं, एक एंगल हो गया एक्स और दूसरा हो गया वाई, दोनों का डिफरेंस दिया गया है अंतर फोर्टी एट डिग्री, तो x minus y equal to forty eight degree. और सप्लीमेंट्री एंगल या संपूरक कोण होते हैं उन दोनों का सम कितना होता है वन एट्टी डिग्री होता है। तो हम कह सकते हैं इन दोनों को जोड़कर वन एट्टी के बराबर रख दें, x plus y equal to one eighty degree. ये दो इक्वेशन बन गई। अब यहाँ से x और y की वैल्यू निकालनी है, तो इनको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशंस को प्लस कर देते हैं, फर्स्ट प्लस ये सेकंड इक्वेशन, इन दोनों को जोड़ देते हैं। तो यहीं से डायरेक्ट हम जोड़ दें, अगर जोड़ेंगे तो x x इन दोनों को प्लस कर रहे हैं तो x और x कितने हो जाएंगे टू एक्स, और ये y में माइनस और प्लस का है तो ये कैंसिल हो जाएंगे, equal to forty eight plus one eighty, ये एट और ये टू और फिर one plus one two, two twenty eight आ गया। यहाँ से x की वैल्यू निकालेंगे, टू ट्वेंटी एट डिवाइड में टू, x इक्वल टू कितना मिला वन वन और फोर, x की वैल्यू आ गई वन वन फोर। अब क्वेश्चन में पूछा है लार्जर एंगल, बड़ा वाला एंगल, तो बड़ा वाला एंगल ऑब्वियसली ये एक्स एक्स ही हुआ क्योंकि यहाँ पर x minus y equal to forty eight दिया है, बड़ा है तभी तो इसमें से माइनस किया है, तो बड़ा एंगल हो जाएगा ये वन वन फोर। और अगर निकालें तो कैसे निकाल सकते हैं, किसी भी इक्वेशन में x की वैल्यू रख दो, हम सेकंड वाली में रख देते हैं x की value, x plus y equal to one eighty है, x की वैल्यू कितनी आई हमारी वन वन फोर प्लस y की जगह पर y ही लिखेंगे इक्वल टू वन एट्टी डिग्री, और वन वन फोर प्लस का है उस साइड जाएगा, इक्वल टू के नेक्स्ट साइड जाएगा तो नेगेटिव हो जाएगा, one eighty minus one one four ये नेगेटिव का हो जाएगा।
और वन एट्टी में जब वन वन फोर माइनस करेंगे तो टेन में से फोर सिक्स और ये वापस से सिक्स, सिक्सटी सिक्स, तो y की वैल्यू कितनी आ गई सिक्सटी सिक्स। तो इन दोनों में से बड़ा तो ये x वाला ये, तो इसका आंसर हो जाएगा ये थर्ड ऑप्शन वन वन फोर। सिक्सटीन है, इसे सिंप्लीफाई करना है, सरल करें, इसको सॉल्व करना है। अब यहाँ पर देखें वन अपॉन टू की पावर क्या माइनस थ्री दी गई है, तो जब भी किसी चीज़ की न्यूमरेटर या डिनोमिनेटर, किसी भी चीज़ की जब पावर निगेटिव होती है, निगेटिव में होता है कुछ भी, तो अगर इसे पॉजिटिव करना है तो क्या करेंगे हम इन दोनों को पलट देते हैं। तो ए अपॉन बी का क्या हो जाएगा बी अपॉन ए, और फिर हम लिख सकते हैं एन। तो सेम टू सेम यहाँ पे भी करेंगे, वन अपॉन टू लिखा है तो हम क्या करेंगे two upon one, two upon one लिखो या ना लिखो एक ही बात है। तो टू की पावर कितनी हो जाएगी थ्री, निगेटिव था तो पॉजिटिव हो जाएगा टू की पावर थ्री माइनस, अब ये टू सेम लिख देते हैं यहाँ पर। अब ट्वेंटी सेवन की पावर वन बाय थ्री लिखा हुआ है, ये क्या है, ये क्यूब रूट लिखा हुआ है, क्योंकि कुछ भी कुछ भी नंबर लिखा रहता है ए और उसके यहाँ पर ये थ्री ही होता है, ये क्यूब रूट होता है। तो इसको शॉर्ट फॉर्म में, मतलब इसको दूसरे तरीके से कैसे लिख सकते हैं, ए की पावर वन बाय थ्री। तो इसका मतलब यही होता है कि वो क्यूब रूट लिखा हुआ है, तो इसको हम इसका क्यूब रूट लगा देंगे, ट्वेंटी सेवन की पावर वन बाय थ्री, ट्वेंटी सेवन और ये थ्री। फिर क्या है, टू की पावर ज़ीरो है प्लस ये है फोर बाय नाइन की पावर वन बाय टू। तो वन बाय टू मतलब क्या होता है, मतलब ये स्क्वायर रूट है। अगर ऐसा लिखा हुआ है तो इसका मतलब यही है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ए की पावर वन बाय टू। तो ऐसा ही यहाँ लिखा है, इसकी जगह पर हम इक्वल टू में ये लिख देंगे फोर बाय नाइन का रूट लगाकर फोर बाय नाइन और ये स्क्वायर रूट लगा दिया। अब इसके आगे सॉल्व करेंगे, टू की पावर थ्री मतलब कितना, टू थ्री बार तो एट माइनस ये टू सेम टू सेम लिख दिया, ट्वेंटी सेवन का क्यूब रूट निकालेंगे तो क्या थ्री आएगा, इंटू में थ्री। अब ये टू की पावर ज़ीरो है, किसी भी नंबर की पावर जब ज़ीरो होती है तो वो वन के बराबर होती है, चाहे कुछ भी नंबर लिखा हो। एक की पावर ज़ीरो इक्वल टू वन होता है, यहाँ पर क्या टू की पावर ज़ीरो लिखा हुआ है तो इसकी जगह पर वन लिख देंगे, प्लस फोर बाय नाइन, इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे तो फोर का कितना हो जाएगा टू और नाइन का कितना थ्री। अब eight minus two into three six plus two by three equal to eight में से सिक्स माइनस करेंगे तो two plus two by three.
तो इसको ये ऐसे भी कर सकते हैं, थ्री इंटू टू सिक्स और six plus two eight, eight by three आ जाएगा। और अगर वैसे एलसीएम लेके देखें तो इसके नीचे क्या वन मान लेंगे, एलसीएम कितना आएगा थ्री और वन लिखा है तो डिवाइड करेंगे थ्री आ जाएगा, three into two six plus ये थ्री वन आएगा तो one into two two, six plus two कितना हो जाएगा एट, एट बाय थ्री। तो इसका आंसर आ गया eight by three, eight by three first option इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेवनटीन्थ है, the length of a box is thrice its breadth and its height is eight centimetre. Height ऊंचाई आठ सेंटीमीटर दी गई है और इसकी ब्रेड्थ से लेंथ जो है लंबाई है वो तिगुनी है, तीन गुनी है। If its lateral surface area is 256 centimetre square, इसका पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल 256 दिया गया है तो इसकी वॉल्यूम निकालनी है, इसका आयतन फाइंड करना है। तो एक बॉक्स है, तो बॉक्स क्या होता है, क्यूबॉइड होता है, घनाभ। तो एक बॉक्स बना लेते हैं, ये इसकी लेंथ हो जाएगी, ये ब्रेड्थ हो जाएगी और ये हाइट हो जाएगी। अब हाइट दी गई है क्वेश्चन में, हाइट इक्वल टू दिया गया है ऊंचाई एट सेंटीमीटर और लेंथ दी नहीं गई है, ब्रेड्थ भी नहीं दी गई है, तो ब्रेड्थ हम मान लेते हैं कि एक्स है, इसकी चौड़ाई मान ली एक्स सेंटीमीटर है, तो लेंथ कितनी हो जाएगी, लंबाई तिगुनी है तो थ्री एक्स हो जाएगी। अब क्वेश्चन में दिया है लेटरल सरफेस एरिया इसका दिया गया है टू फिफ्टी सिक्स, पार्श्व पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो लेटरल सरफेस एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है या पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालने का formula two into length plus breadth into height. और ये कितना दिया गया है, ये एरिया 256 दिया गया है, तो इसकी जगह पर हम 256 रखेंगे और बाकी सारी वैल्यूज जो निकली वो रखेंगे। 2 इंटू लेंथ की जगह पर थ्री एक्स प्लस ब्रेड्थ कितनी मानी थी एक्स इंटू हाइट कितनी दी गई है एट। इसे सॉल्व करेंगे 256 equal to three x plus x, four x हो जाएंगे इंटू एट सेम हो गया। तो ये 256 equal to two into four eight x हो जाएगा इंटू एट। अब यहाँ से कैंसिल करेंगे, एट से कैंसिल करेंगे 256 को तो ये थ्री बार जाएगा और फिर और ये टू बार थर्टी टू। अब एट से इसको फिर से कैंसिल करेंगे तो ये फोर बार कैंसिल होगा, फोर इंटू एट थर्टी टू। तो यहाँ पर क्या फोर ही बचा और यहाँ पर एक्स था तो फोर इक्वल टू एक्स मिला या x equal to four, four x की वैल्यू आ गई फोर। अब एक्स की वैल्यू हम इन तीनों जगह पर रखेंगे। हाइट तो दी गई थी एट तो एट ही रहेगी, ब्रेड्थ कितनी एक्स थी तो एक्स की जगह पर फोर, फोर आ गई और लेंथ थ्री एक्स तो थ्री इंटू फोर ट्वेल्व।
अब लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट तीनों मिल गए। अब क्वेश्चन में बोला वॉल्यूम या आयतन निकालना है। वॉल्यूम निकालने का फॉर्मूला होता है क्यूबॉइड का, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट तीनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, लंबाई, ऊंचाई और चौड़ाई तीनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो वॉल्यूम निकालेंगे। लेंथ कितनी दी है, ट्वेल्व इंटू फोर, हाइट की जगह पर एट, इन तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ट्वेल्व इंटू फोर फोर्टी एट हो जाएगा और फोर्टी एट इंटू एट तो ये आ जाएगा एट एट फोर और एट और थ्री, थ्री एट फोर। तो इसकी वॉल्यूम कितनी आ गई, आयतन three eight four, three eight four first option इसका राइट आंसर हो जाएगा, वॉल्यूम थ्री एट फोर। एटीन्थ है, इफ द पॉलिनोमियल्स, दो पॉलिनोमियल दिए गए हैं यहाँ पर, ये leave the remainder same, same remainder दे रहे हैं, दो बहु दो बहुपद दिए गए हैं, ये दोनों सेम रिमाइंडर समान शेष दे रहे हैं। व्हेन कब दे रहे हैं, when divided by x minus two, जब इन दोनों को x माइनस टू से डिवाइड किया जाता है तब, तो वैल्यू ऑफ ए, ए का मान निकालना है। तो जब भी इस तरह का दिया जाता है कि सेम रिमाइंडर दे रहे हैं दो पॉलिनोमियल, जब सेम रिमाइंडर देते हैं तो जिस चीज़ से डिवाइड किया जाता है उसको ज़ीरो के बराबर रखते हैं। तो यहाँ पर x माइनस टू से डिवाइड किया जा रहा है, x माइनस टू इसको ज़ीरो के बराबर रखेंगे और x की वैल्यू निकालेंगे। x निगेटिव था, ये टू का, टू निगेटिव था, नेक्स्ट साइड जाएगा तो ये पॉजिटिव का हो जाएगा, x इक्वल टू टू यहाँ से मिल गया। अब ये x इक्वल टू टू हम इन दोनों पॉलिनोमियल में रखेंगे और सेम रिमाइंडर दिया है तो दोनों को बराबर भी रख सकते हैं क्योंकि सेम रिमाइंडर निकल रहा है, समान शेष। तो x की वैल्यू टू हम इन दोनों में रखेंगे और इक्वल रखेंगे। टू एक्स क्यूब है, two x cube plus a x square plus three x minus five equal to बराबर में रखेंगे दूसरा वाला भी x cube plus x square minus two x plus a. अब यहाँ से a की वैल्यू निकाल सकते हैं अगर x की वैल्यू हमने इसमें रख दी तो x इक्वल टू टू हम इसमें रखेंगे, टू x की जगह पर टू रखेंगे तो टू की power three plus a x square मतलब टू का स्क्वायर प्लस थ्री एक्स मतलब थ्री इंटू टू और minus five equal to x cube मतलब टू का cube plus x square two का स्क्वायर माइनस टू एक्स है तो two into two plus a. तो ये टू क्यूब लिखा है तो ये एट यहाँ पे मिल जाएगा और एट इंटू टू कितना सिक्सटीन मिल जाएगा यहाँ पे, प्लस ए इंटू टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर तो फोर ए यहाँ से मिलेगा, plus three into two six minus five same लिख दिया इक्वल टू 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 की पावर क्यूब है तो एट आ जाएगा यहाँ पे, प्लस टू स्क्वायर मतलब four minus two into two four और ये प्लस ए। अब ये फोर और फोर ये प्लस का है ये नेगेटिव है तो ये दोनों यहीं पे कैंसिल हो गए।
और ये सिक्स माइनस फाइव तो यहाँ पर कितना आएगा वन, ये sixteen plus four a, six minus five one तो प्लस वन इक्वल टू यहाँ से क्या है eight plus a, sixteen plus one कितना हो जाएगा seventeen plus four a equal to eight plus a. Four a seventeen plus का है तो यहाँ आएगा तो नेगेटिव का हो जाएगा, इक्वल टू के नेक्स्ट साइड जाएगा तो नेगेटिव का आ जाएगा, और ये ए है तो ए को डायरेक्ट यहाँ पर पहले ही ले आते हैं, ये माइनस का हो जाएगा यहाँ a, four a minus a, और ये सेवनटीन को उस साइड लेके जाएंगे तो एटीन, एट माइनस सेवनटीन, तो फोर ए में से एक ए माइनस करेंगे थ्री ए मिलेगा यहाँ पे, equal to eight minus seventeen nine आएंगे, और नेगेटिव का दिया है, बड़ा वाला नंबर नेगेटिव का है तो ये माइनस नाइन यहाँ पर लग जाएगा। अब ये थ्री मल्टीप्लाई में है, इक्वल टू के बाद नेक्स्ट साइड जाएगा तो डिवाइड में चला जाएगा, तो क्या मिलेगा a equal to minus nine divide में थ्री, अब ये कैंसिल हो जाएगा थ्री से, माइनस थ्री से, ए की वैल्यू आ गई minus three, a equal to minus three आया, यही निकालना था, वैल्यू ऑफ ए निकालनी थी, minus three third option. Nineteen question है, in triangle A B C angle B equal to thirty five और सी सिक्सटी फाइव दिया है, the bisector of A D, the bisector A D of angle B A C meets B C at D, which of the following relation is true. A B C एक ट्रायंगल है, बी इतना दिया है, सी और B A C, B A C का समद्विभाजक ए डी, डी पर बी सी से मिलता है, तो एक ट्रायंगल बना लेते हैं, ये ट्रायंगल हो गया ए बी और सी, एंगल बी कितना दिया है थर्टी फाइव, ये हो जाएगा थर्टी फाइव, और एंगल सी दिया है सिक्सटी फाइव। अब ए दिया नहीं है तो क्वेश्चन में क्या बोला है, बी ए सी का बाइसेक्टर, बी ए सी का समद्विभाजक, तो बी ए सी ये हो गया ये वाला एंगल, इसका समद्विभाजक जो है वो बी सी पर मिलता है डी पॉइंट पर, तो बी सी पर इसका ये बाइसेक्टर बना दिया, डी पर मिलता है ये। अब कौन सा रिलेशन इनमें से ट्रू है वो बताना है। अब ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन में साइड्स दी गई हैं, एंगल नहीं दिए गए, तो हम एंगल की हेल्प से साइड कंपेयर करेंगे। ये ट्रायंगल है ए बी सी, इसमें बी और सी दिया गया है, तो हम एंगल ए फाइंड कर सकते हैं क्योंकि किसी भी ट्रायंगल में तीनों एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है। तो यहाँ से एंगल ए की जगह पर एंगल ए ही लिख दें, प्लस एंगल बी की जगह पर 35 प्लस एंगल सी 65 दिया है, तीनों को ऐड कर दिया, तीनों का सम कितना होता है 180 डिग्री। यहाँ से एंगल ए निकालेंगे थर्टी, थर्टी फाइव और 65 कितना, 0 और 0 और ये 100, equal to 180 degree ये मिला। Angle A equal to 180 में से 100 माइनस करेंगे तो 80 आ जाएगा। एंगल ए की वैल्यू कितनी आ गई, 80, ये हो जाएगा 80। और ये पूरा 80 है, इसका बाइसेक्टर है ये ए डी, मतलब इसका समद्विभाजक है, मतलब इसको आप दो बराबर भागों में बांटेगा, 80 है तो ये वाला भी 40 हो जाएगा और ये वाला भी 40 हो जाएगा। ये इतने इतने इस ट्रायंगल में ए बी डी और ये ए डी सी, ये दो ट्रायंगल डिवाइड हो गए, तो इसमें ए बी डी में ये 40 हो गया। अब इसी तरह से जैसे हमने इसमें निकाला था उसी तरह से हम एंगल ए बी डी में भी निकाल सकते हैं। ट्रायंगल ए बी डी, इसमें भी जो बाकी बचा हुआ एंगल है ये वाला, ये भी निकाल लेंगे 180 में से माइनस करके, 40 प्लस 35 को जोड़ेंगे, फिर 180 में से माइनस करेंगे, 180 डायरेक्ट माइनस कर देते हैं, 40 प्लस 35, तो 40 प्लस 35 कितना हो जाएगा 75, और 180 में से 75 माइनस करेंगे, ये 0 और 1, तो आ जाएगा 105। तो ये बाकी बचा हुआ एंगल जो डी था उसकी वैल्यू कितने है 105। उसी तरह से इस ट्रायंगल में भी देख लें, ट्रायंगल ए डी सी में, ट्रायंगल ए डी सी में इसमें ए दिया है, सी दिया है, डी निकाल लेंगे तीनों को जोड़ के, तो डायरेक्ट माइनस कर दे 180 में से 180 माइनस 40 प्लस 65, 180 माइनस 40 प्लस 65 करेंगे तो ये 5 और 0 1, 105 मिलेगा। 180 में से 105 माइनस करेंगे तो आ जाएगा 75, 75 डिग्री। यहाँ से ये इस एंगल की वैल्यू कितनी आई 75 डिग्री। अब सारे एंगल्स काउंट हो चुके हैं। अब ट्रायंगल की ये प्रॉपर्टी होती है कि जो भी बड़ा एंगल होता है, बिगर एंगल, बिगर एंगल के सामने वाली साइड बिगर होती है। उसी तरह से स्मॉल एंगल के सामने वाली साइड भी स्मॉल होती है। तो जो जितना बड़ा एंगल होगा उसके सामने वाली साइड उतनी ही बड़ी होगी। जैसे हम ए बी डी इस ट्रायंगल में देखें तो सबसे बड़ा एंगल क्या है 105, तो सबसे बड़ी साइड कौन सी हो जाएगी, सबसे सबसे बड़ी वाली भुजा ए बी, ए बी सबसे बड़ी होगी और सबसे छोटा है 35, तो 35 के सामने वाली हो जाएगी ए डी, ये सबसे छोटी होगी क्योंकि 35 सबसे छोटा एंगल है। तो इस तरह से हम कंपेयर करके इक्वेशन बना लेते हैं दोनों ट्रायंगल में।
देखो सबसे पहले ट्रायंगल ए बी डी ले लेते हैं, ए बी और D. A B D triangle में सबसे पहले सबसे बड़ी वाली साइड ले लेते हैं। ए बी डी में सबसे बड़ा एंगल कौन सा है, 105। तो 105 के सामने वाली साइड सबसे बड़ी होगी। 105 के सामने कौन सा है, ये ए बी, तो ए बी सबसे बड़ी होगी। सबसे पहले हम ए बी लिख देते हैं क्योंकि ए बी सबसे बड़ी हो गई, सबसे बड़े एंगल वाली। फिर उसके बाद उससे छोटा एंगल, छोटा एंगल कौन सा है, 105 के बाद 40, तो 40 के सामने वाली साइड हो गई बी डी, तो उसके बाद आएगी बी डी। और फिर सबसे छोटा एंगल, सबसे छोटा एंगल होगा 35, 35 के सामने वाली साइड हो गई ए डी, तो इसमें ए डी सबसे छोटी। उसी तरह से हम इस वाले ट्रायंगल में भी देखेंगे ए डी सी में, ट्रायंगल ए डी सी में इसमें सबसे बड़ा एंगल कौन सा है, 65, तो 65 के सामने सबसे बड़ा एंगल 75 है। इसमें सबसे बड़ा एंगल 75 है, तो 75 के सामने वाली साइड है वो सबसे बड़ी होगी, वो है ए सी, तो ए सी सबसे बड़ी हो जाएगी, ए सी, फिर ग्रेटर देन का साइन, फिर उससे छोटा एंगल, उससे छोटा है 65, 65 के सामने साइड है ए डी, उसके बाद ए डी। अब सबसे छोटा एंगल है 40, 40 के सामने वाली साइड है ये डी सी, तो डी सी सबसे छोटी हो जाएगी, डी सी। अब ये दो कंपैरिजन हमें मिल गए, फर्स्ट और ये सेकंड। अब इन दोनों से ही कंपेयर करके हम ऑप्शन में चेक करते हैं। अब फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं, इसमें क्या है, A D greater C D, तो हम ए डी और सी डी देखते हैं इन दोनों कंपैरिजन में से, A D C D, A D और सी डी हमें यहाँ पर मिल रहा है, A D C D, A D बड़ी है, डी सी छोटी है, डी सी या सी डी एक ही बात है, तो ए डी यहाँ पर बड़ी है, यहाँ तक सही हो गया। अब सी डी के बाद हम देखेंगे कि बी डी हमें देखना है, बी डी कहाँ है। सी डी के बाद हमें बी डी देखना है, तो बी डी यहाँ पर लिखा हुआ है और सी डी यहाँ पर लिखा हुआ है, तो हम कंपेयर कर ही नहीं सकते हैं, तो ये वाला ऑप्शन वैसे ही कैंसिल हो गया। अब सेकंड ऑप्शन में देखें ए डी और बी डी के बारे में देखना है, ए डी और बी डी कहाँ लिखे हैं, ए डी और बी डी ये लिखे हुए हैं ये दोनों। यहाँ पर क्या है, बी डी बड़ा है लेकिन यहाँ पर बी डी छोटा है, यहाँ पर बड़ा क्या ए डी बताया है और यहाँ पर ए डी छोटा है, तो ये वाला वैसे भी कैंसिल हो गया क्योंकि हमें ए डी बड़ा चाहिए था लेकिन यहाँ पर छोटा है, तो ये सेकंड वाला ऑप्शन भी कैंसिल। अब थर्ड में देखें, यहाँ पर बी डी और ए डी देखना है, बी डी बड़ा है तो बी डी और ए डी यहीं से मिल रहा है हमें, ये बी डी बड़ा है और ए डी छोटा है, तो बी डी बड़ी ए डी छोटी, ये यहाँ तक सही हो गया। उसके बाद ए डी के बाद सी डी देखना है, ए डी के बाद सी डी यहाँ पर ये मिल रहा है, ए डी बड़ा है और सी डी छोटी हो जाएगी, तो सी डी सबसे छोटी वाली साइड, तो सबसे बड़ी वाली साइड क्या हो जाएगी, बी डी, ए डी और फिर सी डी। यहाँ से ये वाली कंपैरिजन सही बैठ रही है, तो ये थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा।
इसमें केवल हमें यही चेक करना था कि कौन सी कंपैरिजन सही हो रही है। तो थर्ड वाली कंपैरिजन सही हो रही है, बी डी और ए डी हमें इस फर्स्ट वाली से मिले, बी डी सबसे बड़ा है, उसके उससे छोटा है फिर ये ए डी, बी डी सबसे बड़ी वाली साइड हो जाएगी और फिर ए डी। अब ए डी के बाद क्या देखना है, सी डी। तो ए डी और सी डी कहाँ इस वाली में मिल रहे हैं, तो ए डी बड़ी है, सी डी छोटी है, तो यहाँ से फिर ये सेम मिल गया यहाँ पर। तो ये जो कंपैरिजन बन रहा था वो थर्ड ऑप्शन से मिल रहा था, तो थर्ड ऑप्शन राइट है। ट्वेंटी है, ऑन डिवाइडिंग एक्स प्लस, ये पॉलिनोमियल दिया गया है, ये इसको डिवाइड करना है बाय जी एक्स, जी एक्स से डिवाइड करना है, तो कोशंट और रिमाइंडर ये दिए गए हैं, ये हो गया कोशंट और ये हो गया रिमाइंडर। तो जी एक्स की वैल्यू निकालनी है, ये बहुपद दिया गया है और भागफल और शेषफल दिए गए हैं, तो जी एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, डिविडेंड वाला, dividend equal to divisor into quotient plus remainder. Dividend को क्या बोलते हैं, भाज्य बोलते हैं, इक्वल टू डिवाइजर मतलब भाजक इंटू भागफल, कोशंट को भागफल और ये लास्ट में प्लस शेषफल रिमाइंडर। तो यहाँ पर डिविडेंड या भाज्य क्या हो गया, ये x की पावर फोर ये वाला, और gx क्या है, gx को निकालना ही है, डिवाइजर या भाजक ये हो जाएगा, और कोशंट रिमाइंडर दिए गया है और शेषफल भी दिया गया है। तो इसी में हम इनकी वैल्यू रखेंगे और gx की वैल्यू निकालेंगे। तो सबसे पहले क्या है, डिवाइड डिविडेंड मतलब भाज्य, इसको लिखना है सबसे पहले x की power four plus two x cube plus eight x square twelve x plus eighteen equal to, equal to के बाद डिवाइजर या भाजक, तो वो तो निकालना ही है जी एक्स, जी एक्स की जगह पर जी एक्स ही लिख देंगे, इंटू, इंटू में क्वोशंट आएगा या भागफल, वो है वो है x square plus two x plus three और प्लस में फिर रिमाइंडर शेषफल, वो कितना है ये टू एक्स प्लस थ्री, ये प्लस वाला पार्ट हो गया। अब यहाँ से ये जी एक्स निकालना है, तो ये प्लस वाली चीज़ सबसे पहले हम यहाँ ले जाएं इक्वल टू के नेक्स्ट साइड, तो इतना पार्ट पूरा ही निगेटिव होके यहाँ आ जाएगा, x की power four plus two x cube plus eight x square.
plus eighteen. अब ये माइनस का जाएगा, प्लस टू एक्स ये प्लस का है तो माइनस का हो जाएगा, माइनस टू एक्स और थ्री भी माइनस का हो जाएगा। इक्वल टू के बाद क्या बचा, जी एक्स इंटू में एक्स की पावर एक्स की power two plus two x plus three. अब यहाँ से एक्स की पावर फोर की टर्म कुछ नहीं है तो एक्स की पावर फोर की टर्म सेम आ जाएगी, प्लस टू एक्स क्यूब भी सेम आ जाएगा क्योंकि टू एक्स क्यूब की टर्म भी यहाँ कहीं नहीं है, प्लस एट एक्स स्क्वायर ये भी सेम लिख दिया क्योंकि एक्स स्क्वायर वाली चीज़ भी यहाँ कहीं नहीं है। अब ट्वेल्व एक्स है और यहाँ पर एक्स की चीज़ यहाँ पर दी गई तो ट्वेल्व एक्स में से हम टू एक्स को माइनस कर देंगे, twelve minus two plus ten x आ जाएगा, plus eighteen minus three plus fifteen equal to g x into में ये पूरा x square plus two x plus three. अब ये इतना पार्ट जो है ये मल्टीप्लाई में दिया गया है, जी एक्स की वैल्यू निकालनी, ये मल्टीप्लाई में दिया गया है, इक्वल टू के नेक्स्ट साइड जाएगा तो डिवाइड में आ जाएगा, तो ये इसके पूरे में डिवाइड में आ जाएगा ये, तो डायरेक्ट लिख देते हैं ये डिवाइड में इसके x square plus two x plus three और यहाँ पर केवल जी एक्स। तो अब इसको डिवाइड करना है, जैसे डिवाइड करते हैं पॉलिनोमियल को उस तरह से, तो जी एक्स की वैल्यू निकल आएगी। यहाँ लिख लेते हैं। तो पॉलिनोमियल को कैसे डिवाइड करते हैं कि सबसे पहले तो जो अंदर की टर्म होती है उसको असेंडिंग ऑर्डर में उसको पहले अरेंज करते हैं, डिसेंडिंग ऑर्डर में सबसे पहले सबसे बड़ी पावर लिख लेते हैं और छोटी छोटी इस तरह से लिखते जाते हैं। अब ये पहले से ही अरेंज है तो इसको डिवाइड करना है तो इसकी पहली टर्म लेंगे एक्स स्क्वायर है और यहाँ पर पहली क्या है एक्स की पावर फोर, तो हमें कोई ऐसी चीज़ देखनी पड़ेगी, ऐसी एक्स की पावर देखनी पड़ेगी जिससे मल्टीप्लाई करने पर एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई करें जिससे कि हमें एक्स की पावर फोर मिले। तो ये पहली वाली चीज़ जो है एक्स की पावर फोर सबसे बड़ी पावर है, उससे डिवाइड कर देंगे हम इस एक्स स्क्वायर को, तो क्या आ जाएगा फोर है और ये टू है कैंसिल होगा तो क्या बचेगा एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर हम यहाँ लिख देंगे। अब इस एक्स स्क्वायर से हम इस पूरे को मल्टीप्लाई करेंगे, x square plus two x plus three, इसको मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर से, तो एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर में करेंगे तो आ जाएगा एक्स की पावर फोर, फिर टू एक्स का मल्टीप्लाई करेंगे एक्स की एक्स स्क्वायर में, two x into x square मिलेगा टू एक्स क्यूब, ये टू एक्स का मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर में तो कितना आएगा टू सेम टू सेम। अब ये एक्स का इंटू एक्स स्क्वायर में तो कितना हो जाएगा एक्स की पावर थ्री, उसी तरह से ये हमें क्या मिल गया टू एक्स क्यूब, वही यहाँ लिख दिया था टू एक्स क्यूब। अब थ्री का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर में, थ्री इंटू एक्स स्क्वायर कितना थ्री एक्स स्क्वायर, अब इसे माइनस करेंगे तो ये यहाँ पर ये माइनस लग जाएगा, यहाँ पर भी माइनस लगेगा, ये प्लस हट जाएगा और ये प्लस भी हट जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा। अब ये प्लस का एक्स की पावर फोर है और ये निगेटिव का एक्स की पावर फोर है तो ये कैंसिल हो जाएगा। ये प्लस का टू एक्स क्यूब, ये माइनस का टू एक्स क्यूब, तो ये भी कैंसिल हो जाएगा। ये प्लस का एट एक्स स्क्वायर, ये माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर, तो एट एट एक्स स्क्वायर में से थ्री एक्स स्क्वायर माइनस करेंगे तो फाइव एक्स स्क्वायर आ जाएगा। फिर बाकी बचा हुआ वो सेम लिख देंगे, plus ten x plus fifteen. अब ये टर्म हमें मिल गई। अब इसको फिर हमें देखना है कि x square plus two x plus three से किस चीज़ का मल्टीप्लाई किया जाए कि हमें ये मिल जाए। तो सबसे पहली वाली टर्म हम ले लेंगे, फाइव एक्स स्क्वायर है, फाइव एक्स स्क्वायर लेंगे, उसको डिवाइड करेंगे इसकी पहली वाली टर्म से। पहली वाली क्या है, एक्स स्क्वायर। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, बचेगा फाइव। तो फाइव से मल्टीप्लाई कर दें हम, फाइव को यहाँ लिख देते हैं। तो इस पूरे का मल्टीप्लाई करेंगे इस फाइव में, एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई करेंगे फाइव में तो कितना आएगा, five x square plus two x का मल्टीप्लाई करेंगे फाइव में तो टू इंटू फाइव टेन और x same to same ten x plus ये थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे फाइव में तो थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन। अब इसको फिर से माइनस कर देंगे क्योंकि माइनस तो करते ही डिवाइड में, तो यहाँ पर माइनस लग जाएगा और ये प्लस का साइन माइनस में बदल जाएगा, ये प्लस का भी माइनस में बदल जाएगा, तो ये प्लस माइनस कैंसिल और ये plus ten x minus ten x ये भी कैंसिल, उसी तरह से ये भी कैंसिल। यहाँ क्या आया, ज़ीरो। तो इसका क्वोशंट क्या आ गया, एक्स स्क्वायर प्लस फाइव, इस ये आंसर हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस फाइव। तो जी एक्स की वैल्यू निकालनी थी और जी एक्स के बराबर ये पूरा पार्ट ही था और इसका आंसर कितना आया, एक्स स्क्वायर प्लस फाइव। तो g x equal to x square plus five, ये सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थर्ड अक्टूबर शिफ्ट टू के ट्वेंटी क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। इसके बाद एक पेपर और बचा है, वो इसके नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.